कि हालो एवरीवन वेलकम टू दे प्लेटफॉर्म चैप्टर टू साइंस एंसियार्टिका हम बढ़ रहे थे और उसी के आंगे जो चैप्टर टू की जो नोट से उनको खत्म करने का प्रयास करेंगे आज हम चैप्टर का नाम था कंपोनेंट्स ओफूड मेजर न्यूट्रेंट्स इन अवर फूड आर हमारे बोजन में कौन-कौन से मुख पोश्चतत होते हैं सबसे पहले कार्भोहडरेट मुख होता है प्रोटीन्स फैट्स इसके बाद बिटामिन्स और मिनल्स भी होते हैं हमें तीन याद रखने हैं कि कौन-कौन से जो मेजर न इसके अत्रुक्त हमारे खाने में कुछ डाइट्री फाइबर्स भी होते हैं जो हमारे डाजेशन को स्ट्रोंग बनाते है अब करिक्षण करेंगे किषी बोजन में कौई कार्ल मुख है है या प्रोटीन है या फैट है अन्न कोई बिटामिने बिनल से कि नहीं है उसके उपस्तेति के लिए हम कौन सा टेस्ट करेंगे तो सबसे पहले हमने जिस भी फूट में हमें कार्बॉड्रीट को पस्तिती पता करना है उसमें थोड़ा आयोडिन का बिलियन डालेंगे और यदि जो सॉलूशन है वो बिलू और ब्लैक हो जाता है तो कार्बॉड्रीट पस्तित पाया जाता है और यदि नहीं होता तो सबसे पहले मेंस्ट फूड फूड लिया जिसमें पता करना चुप प्रमेस किया और आयोडीन मिलाई और यदि ब्लू और ब्लैक हो गया तो कार्बोहड्रेट है अगला है है किकि इंपॉर्टेंट पॉट्टि अगई और सुगर को सबसे पहले सबसे पहले मैस्ट भून ना सुगर करता हुआ खाना उसमें κ content डालेंगे प्लस 10 से बूंद न कास्टिक सोडा की डालेंगे यदी पूरा व्लियन वाइलेट पैगनी हो गे तो प्रोटीन अपस देते क्या क्या करेंगे food लिया, पाप्पर स सल्फेट डाला और 10 से बूंद कास्टिक सोडा की डालेंगे तो यदि पूरा जो solution है विलियन है वो violet बैगनी रंका हो जाता है तो उसमें protein है आगे बढ़ेंगे अभी हमने दो परिक्षट पढ़े लिए हैं कौन-कौन से कार्भाडेट को बस्तिती के लिए और प्रोटीन को बस्तित लिए कार्भाडेट के लिए क्या करते हैं ये पता लगाना है आओडीन मिलाई है ये ये बिलू और ब्लैक हो गया कार्भाडेट है और प्रोटीन के लिए करते हैं कौपर सल्विट डालो फूड में एन्युवश डालो और ये जो solution है वो वालेट हो जाता तो प्रोटीन है अब हां James with your food कि थोड़े टुकड़े कि मेह पिपर में लगल पेडह और यह थोड़ा से दवाव दीया 맞 g食べ और यदी पेपर में कुछ Gemma की दिखाए देने लगते कुछ दिल जैसा दिखाए देने लगता है तोस पर फैट है और यदे प्रोटीन्स और फैट्स उनके पर इच्छड़ा मिल जाने कि हम किसी फूड में यह तीनों हैं या नहीं है कैसे पता करेंगे अब इसके बाद आते हैं कुछ इंपोर्टेंट बिंदूओं पर उस इंपोर्टेंट बुलेट पॉइंट्स पर पहला कार्भोईडेस हमें क्या परदान करते हैं हमारे सरीर को क्या देते हैं एंठी देते हैं यदी हम एक निश्चित मात्रा फैट की कंजूम करें और यी निश्चित मात्रा कार्भो!」 dois गिलिए है वह ज्यादा इनर्जी प्रदान करते हैं आगे एक बुलिट पॉइंट क्या है प्रोटीन सा नीडिड फूर्थ एंड रिप्यर ऑफ वर वाड़ी जो प्रोटीन से वह आवेशक होते हैं हमारे शरीर की विखास के लिए और उसकी छथी पूर्थी के लिए आगे आते हैं प्रोटीन को नहीं कहा जाता है याद रखे अपर्टीन को क्या कहा चाता है बॉड्डी वील्डिंग फूड प्रोटीन का प्रोटीन कर्प्रोटीन करने से हमारे बॉडी में मसल्स का डेवलाप्पेंट होता है आगे आते हैं समट्सिस अव करवॉड़ड़ है तो हम जो भी गेंहू खाती है जो चावल कहते हैं जो बाजरा अम क्ञा खाती हैं तर्बूज खाती तैसे आलो हो गया आम हो गया आदी इसकी बाद आते हैं Fet की Surces क्या होते हैं जो बसा है उसके शुरूत क्या होते हैं दूतरे के मुंफली तिल नड्स सुयवीन कोकोनेट ओल मस्टर्ड ओल एंड सनफ्लावर ओल सभी जो तेल हैं मुंफली हो गया और एनिमल सोर्स में क्या है फैट की सोर्सिस एनिमल सोर्सिस में घी हो गया मिल्क हो गया क्रींग बटर एंड मीट इसके बाद आते हैं प्रोटीन के सोर्सिस जथी प्रोटीन के कौन-kौन से सोर्सिस तो आप बता हैं, दो तरह से कटागराइज करेंगे सबसे पहला प्लांट सोर्स दूसरा अनिमल सोर्सिस, मुंग, ग्राम, पीच, सोयवीन, बीन, से डाल जो वेजेटीरियन लोग होते हैं हमने प्रोटीन के भरपाई कैसे करते हैं मूंग खाते हैं वो चने खाते हैं मटर खाते हैं सोयवीन खाते हैं बीन्स काते हैं दाल खाते हैं और जो नॉन वेश्टीरियन होते हैं यह एक्स लेते हैं भी इस लेते हैं भी परलडी व लन एक्सिटिय ओक्रक्र। हम पुसरीच बूहरा पीज़िकल यह ईक्साइज करते हैं तो हमारी बढ़ावำ में कुछ विटामेंस पे हैं हमने कार्पांटेड की बात कर लिए फैट की बात कर लिया बाते हैं बिटÁmind ? क्या करता हमारी सरीर के लिए ? फस्ट एरो देखिए विटामिंगे कीपस और इषके नहाण जाल दी जो बिटामिन nd emotion है ॅध हमारी तर्शा को और हमारी तर्षा को फिसत बनाताiciones अगे हमारे शरीर को हट्टियों और दातों के लिए केलसियम की मदद मिलती है केलसियम प्राप्त होता है आ है मिटामिन डी से ही आगे हैं बड़ा मेंदी के सोर्टिस क्या हैं बड़ा जीन जीर रदी ते रड़ घर मिलक तो संप्णा हा रह但是 निए मिल्क से तो अनिक वितामिन, मिनराल्स की पूर्ति होती है मिल्क में क्रवाटइड़ भी होता है प्रोटीन भी होता है मैं पॉटन भी होता है इसलिए मिल्क को संपूणहार कर जाता है बिटामिन B की सुरूत क्या है लीवर, फीट, राइस, बिटामिन C की सुरुचत क्या जो भी कटे फल है, बोजन है, ओरेंज, टोमेटो, जो आपसे आपला, एंड लेमनी, एक बिन्द वियाद रखने हैं यहाँ पर कि आपला में 20 कुना ज्यादा बिटामिन C होता है ओरेंज बिटामिन इसनलाइट से मिलता हूँ और इसके अन्यश्रोत क्या है, मिल्क है, बटर है, एग है, फिस है, एंड लीवर है, आगे आते हैं, राइस ही जग कार्बोहड़िट रिस हो, जदि पूछ जाए कि राइस में चावल में क्या होता है, मुक ता उसमें कार्बोहड़ि किस बिटामिन कमी से क्या रोग होता है, तो बिटामिन A की कमी से, लॉस ओ विजन रतोंदी कहते हैं, रतोंदी हो जाता है, बिटामिन B1 की कमी से वेरी वेरी होता है, वेरी वेरी में वीक मसल्स हो जाती है, बिटामिन C की कमी से स्करवी रोग होता है, इसकरवी में हमारे जो बसूडखे हैं को ने करने लगता है LL से Bakला लोग होता है नलगदानली अर्च को साए आज अंगतीया होता जाती क्या UCR लिएई तो आलहेज को आःवेज़ूते शिक्राइजिया होता है तो यह था चप्टर टू विथ प्रॉपर नोट्स एंड पॉलिट पॉइंट्स अब हम चप्टर थी पढ़ेंगे पहले बुक से फिर इसके बाद नोट्स से थैंक यू फूर वाचिंग प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब